क्रीं क्रीं ह्रीं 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 हुम हुम दक्षिणकालिके क्रीं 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 ह्रीं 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिणकालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। सिद्ध साधक परिवार के इस चैनल में आपको स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त अति दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्यों पर बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। ये साधनाओं वाला कड़ी में आज हम बात करेंगे शुक्र साधना के विषय में पूर्ण विधान के साथ। आपको पता होगा शुक्र साधना के संबंध में हजारों वर्षों से विभिन्न ग्रंथों में, चाहे रावणकृत उड़ीस तंत्र हो अथवा विश्वामित्र संहिता हो अथवा शक्ति प्रमोद हो, इन सभी ग्रंथों में शुक्र को प्रधानता देते हुए वशीकरण एवं आकर्षण से विशेष रूप से जोड़ा गया है। लेकिन शुक्र केवल वशीकरण एवं आकर्षण का ही कारक ग्रह नहीं है, यह तो पूरे व्यक्तित्व में अद्भुत कांति देने वाला, स्वच्छता, सुंदरता, विदेश गमन, पूर्ण तृप्ति एवं आनंद कारक का ग्रह है। हमने भी अपने अनुभव के आधार पर शुक्र से संबंधित सभी ग्रंथों को अध्ययन करने के पश्चात जो सरल साधना का निचोड़ किया है उसको आज हम इस एपिसोड में आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। इस साधना में विशेष मुहूर्त की आवश्यकता नहीं होता है, किसी भी शुक्रवार को ये साधना प्रारंभ किया जा सकता है। साथ ही साथ प्रति शुक्रवार को सामान्य पूजन कर इसके विशेष मंत्र का नियमित रूप से जाप किया जाए तो शुक्र निरंतर प्रबल बनाता रहता है और आपकी इच्छा पूर्ति पूर्ण रूप से संभव हो जाता है। अब प्रयोग और साधना के विषय में बात करते हैं। आपको पता होगा कुछ ग्रह दिन में अपना पूर्ण प्रभाव दिखाते हैं और कुछ ग्रह रात्रि में। शुक्र भी इसी प्रकार रात्रि तत्व प्रधान ग्रह है, अतः इसकी साधना रात्रि में ही प्रथम प्रहर के पश्चात अर्थात रात्रि के 10 बजे के बाद ही संपन्न करनी चाहिए। यह साधना हेतु दो उपकरणों का विशेष आवश्यकता रहता है। प्रथम जो है वो है शुक्राष्टक यंत्र, जो कि ताबीज के रूप में आता है, और दूसरा काम रूप मणिमाला। इसके अतिरिक्त और कोई उपकरण इस साधना में आवश्यकता नहीं होता है ज़्यादा। अब क्या करें, शुक्रवार की रात्रि को जब आपके मन में शुक्र साधना करने की पूर्ण निश्चय हो, मन प्रसन्न हो और इच्छा प्रबल हो रही हो, तब अपने पूजा स्थान में, अपना शयन कक्ष में अथवा एकांत में कहीं भी इस साधना को संपन्न आप कर सकते हैं।
उस दिन रात्रि को सुंदर स्वच्छ वस्त्र धारण कर पूजा के स्थान में सुगंधित इत्र इत्यादि छिड़क दें। वातावरण में भी ताजगी होनी चाहिए। श्रेष्ठ सुगंधित माला पहले से लाकर रखें। शुक्राष्टक यंत्र को अपने सामने पीले वस्त्र पर बीचों बीच स्थापित करें। वस्त्र के चारों ओर चार लकड़ी की खूंटियां बांधकर उस पर मौली बांध दे, इसे कीलन कहते हैं। और ग्रहराज शुक्र साधना में यह आवश्यक है, क्योंकि शुक्र एक चल देव है और उसे कीलन द्वारा बांधना आवश्यक हो जाता है। सर्वप्रथम अपने हृदय में शुक्र का ध्यान करें तथा यह आह्वान करें कि शुक्रदेव आपके भीतर अपना पूरा प्रभाव देते हुए स्थित हो जाएं। और उसके पश्चात कामरूप मणिमाला से शुक्र बीज मंत्र का जाप प्रारंभ करें। और इसी स्थान ही बैठे बैठे प्रथम शुक्रवार को पांच मालाएं जप की आवश्यकता है। आप सिद्ध साधक परिवार का इस दुर्लभ मंत्र को नोट कर लें। मंत्र ऐसा है: ओम ऐं जम गिम ग्रहेश्वराय शुक्राय नमः। जब पांच माला मंत्र पूर्ण हो जाए तो अपने मन में जो भी इच्छा, चाहे वह कार्य संबंधी इच्छा हो, वशीकरण संबंधी इच्छा हो या विवाह संबंधी इच्छा हो अथवा कोई अन्य इच्छा व्यक्त करते हुए पूर्णता प्राप्त करने की प्रार्थना करते हुए शुक्राष्टक यंत्र को अर्पित पुष्पहार स्वयं धारण कर ले और उसी स्थान पर कुछ देर बैठे रहें। उसके पश्चात कामरूप मणिमाला धारण कर लें और यंत्र को हाथ में बांध लें। यह साधना उसके बाद आने वाले शुक्रवार को केवल तीन माला मंत्र जाप से ही करें। इस प्रकार पांच शुक्रवार तक इसको संपन्न करते रहें। जब भी किसी विशेष कार्य के लिए जाना हो अथवा किसी महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करना हो, उस दिन शुक्राष्टक यंत्र का पूजन अवश्य करें। सामान्य कार्य के हेतु विशेष यंत्र और माला को प्रयोग में नहीं लाएं। ये साधना निश्चय ही आपके जीवन में विशेष आनंद प्रवाहित करने वाली है एवं कामनाओं को, इच्छाओं की पूर्ति में पूर्ण रूप से सहायक होता है, इसमें कोई संदेह का स्थान नहीं है। आज के लिए इतना ही था। जिनको ये साधना करना है वो हमें ईमेल में संपर्क करें, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। साथ ही साथ प्राण प्रतिष्ठित संपूर्ण सामग्री पहुंचा भी दिया जाएगा, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। इतना ही था आज के लिए। ओम क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव।